हेलो बच्चों, तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, ये जो क्वेश्चन है पेपर में मैक्सिमम टाइम पूछ लिया जाता है कि why ice floats on water. जो water है, ठीक है, water के ऊपर जो ice है वो फ्लोट क्यों करती है, क्यों तैरती रहती है, क्वेश्चन ये है, ठीक है। तो इसका रीज़न ये है कि जो ice होती है, ice की ऐसा स्ट्रक्चर बनाती है, केज लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म करती है, ठीक है। ये लिक्विड है और ये ice है सॉलिड, ठीक है। तो ये ice है, ये कैसा स्ट्रक्चर फॉर्म करती है, केज लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म करती है। जैसे मैं बता देती हूँ कैसे बनाएंगे केज लाइक स्ट्रक्चर, हाइड्रोजन, ठीक है। और जैसे कि आपको पता है यहाँ पे hydrogen bonding फॉर्म होगी, यहाँ पे भी हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्मिंग होगी, और यहाँ पे भी हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म होगा, यहाँ पे भी हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म होगा, ठीक है। ओके, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या हो रहा है, केज लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म हो रही है, और यहाँ पे क्या है, वेकेंट स्पेस है, ठीक है। एक बात तो ये हो गई कि केज लाइक स्ट्रक्चर ऐसे होती है, ठीक है। दूसरा ये है कि हर एक एटम, ये जो मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल एक दूसरे के साथ लिंक है, तो इसमें कितने water molecule है, one two three four, four water molecule है ये। और ये स्ट्रक्चर कैसी फॉर्म हो रही है, tetrahedrally, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर फॉर्म हो रही है ये, ठीक है। मतलब क्या है, ईच, कई बार क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि ये जो what ice है, ice में जो स्ट्रक्चर बनता है, इसमें जो water molecule है ये कौन सी स्ट्रक्चर फॉर्म करता है, तो ये कौन सी स्ट्रक्चर फॉर्म करता है, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर, ठीक है। Each water molecule, each water molecule linked, linked tetrahedrally, ठीक है, tetrahedrally to form water molecule. ठीक है, हाँ, एक और इम्पोर्टेंट बात है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा ये। फिर है डेंसिटी। डेंसिटी क्या होता है? मास पर यूनिट वॉल्यूम। जैसे कि आप देख रहे हैं आइस, आइस में आइस का क्या है, आइस का, क्योंकि आपको पता है डेंसिटी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी कि वॉल्यूम के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी, मतलब अगर वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो डेंसिटी कम होगी। आप देख रहे हैं कि जब आइस होती है वाटर के ऊपर, वाटर में अगर हम आइस डालते हैं तो इसका जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाता है। अगर वॉल्यूम बढ़ेगा तो ऑब्वियसली डेंसिटी डिक्रीज होगी। ठीक है, तो क्या इसका मतलब हुआ कि जो आइस है उसकी डेंसिटी कम होती है और, और लिक्विड की डेंसिटी ज़्यादा होती है। ठीक है, एक रीज़न तो ये भी है आइस फ्लोट करने का। ठीक है, और इसमें लिखेंगे अगर आइस मेल्ट करती है, मतलब अगर पिघल जाती है, तो इसमें जो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं वो भी हाइड्रोजन बॉन्ड क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो क्या हो जाते हैं, ब्रेक हो जाते हैं। उसकी वजह से क्या होगा, जो मॉलिक्यूल है वो एक दूसरे के क्लोज आएगा, molecule come closer to each other, एक दूसरे के क्लोज आएगा तो इससे क्या होगा, वॉल्यूम घटेगा, volume decreases and density increases. Therefore ice has lower density, lower density than water. यही क्वेश्चन पूछा था पेपर में। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है पेपर में, तो ये आपने अच्छे से कर लेना है रिवाइज। ओके, ठीक है, थैंक यू।